अगर कोई मुसलिम कुरान के उपर हाथ रखकर कोई कसम खाले तो क्या वो कसम वापिस ले सकता है? बैसाब ने पूछा है कि अगर कोई मुसल्मान कुरान पे हाथ रखके कसम खाता है, तो क्या वो कसम वापिस ले सकता है के नहीं? है कि उसके ओपर अपर करे قrem करान, परात रखना ने है, रकनाuse, अश्वरAct कुछ लिखा नहीं है। अगर उसे पता चलता है का, मेने कुछ घलत चीज़ कहें दिया हूँ और किसी का नुक्सान होगा चाई शेयत के हिलाफ है قرآن کے خلاف ہے اللہ کے رسول کے پیغام کے خلاف ہے फिर उस قسم को तोड़ singing लेकिन आम तोर पर अगर वो قرآن के खिलाफ नहीं है मुम्मद ص Dai deliberate के पेगامات के खिलाफ नहीं है तो उसे अिसे कोफ़ चीड नहीं है खुरान के उपड़ लेकिन अगर वो अल्ला का नाम लेता है और कस्म खाता है आम तोर पर अल्ला का नाम चोटी मोटी बात में नहीं लेना चाहिए लेकिन अगर वो अल्ला का नाम लेके कोई कस्म खाता है तेक्स एन ओत इंद निम अफ अल्ला सुभाना वो ताला फिर उसके उपर और लादम हो जाता है और अगर वो उस कसम को पूरी न कर सके उसे कफारा देना पड़ता है उसे जुर्माना देना पड़ता है